हलो दोस्तो मैं ससांगतिवारी आपके अपनी यूट्वीब चैनल फ्लैक्स कोचिंगे जैसा कि थमनील देखके आज आपको पता चला होगा कि हम लोग आज पढ़ने वाले हैं कि भारत में वर्तमान में कौन क्या है? आज की अपनी टॉपिक है भारत में वर्तमान में कौन क्या है? तो आज हम लोग कुछी पर चर्चा करेंगे और questions आपके सामने है, इस bold पर question आपके सामने लिखा हुआ है और हम एके question को पढ़ेंगे और उसके answer को जानेंगे. ठीक है तो question मैं यहाँ पे लिखा हूँ question मैं आप से करता रहूँगा और आप comment box में जवाब देते रहेगा मैं उसका उत्तर आपको देता रहूँगा चलिए देर ना करते हुए चलते हैं अपनी आज की class पर आज की topic पर तो पहला question है यहाँ पे वर्तमान में भारत के पचासमे मुख्य नयदी CJI कौन है तो पहला question है कि जो अपना मुख्य नयदी CJI है वर्तमान समय में भारत के कौन है और उनका नाम क्या है यह सारी questions आपको जानना बहुत important है क्योंकि exam में अक्सरी questions आते रहते हैं तो आपका जो question है वर्तमान में भारत के पचासमे मुख्य नयदी CJI कौन है तो उसका उत्तर आप लोग comment box में देते रहिए हाओर मैं यहाँ पर आपको उत्तर लिख देता हूं कि वर्तमान में कौन है धनंजय धनंजय तो उत्तर आप लोग नोट करिएगा धनंजय S1 चंद्र चूड का नाम आप लोग ने सुना होगा चंद्र चूड चंद्र चूड तो बच्चो ध्यान दिजिए मित्रो कि वर्तमान में भारत के 50 में मुख न्यायधी कि CJI आपके धनंजे एस्वंत चंद्र चूड जी हैं तो इस बात को हमेशा धान में रखियेगा कि आपके मुख न्यायधीस 50 में CJI धनंजे एस्वंत चंद्र चूड जी हैं चलिए कोशन नमर 2 पे आते हैं भारत के वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है तो चुनाव आने वाला है और तो जानना भी पड़ेगा कि चुनाव आयुक्त कौन है इस समय भारत के वर्तमान में तो आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर दीजे मैं आपके उत्तर यहाँ पर देता हूँ आपके board पर और ये सारी question आप लोग बहतर तरीके से तैयार करिएगा मैं आप लोगों के लिए लेके नए-नए current affairs के topic रोज डेली आता रहूंगा और आप लोग channel पर बने रहिए और channel को like करिए subscribe करिए और bell icon को जरूर दवाएए ताकि नए-नए update आप तक कौन है और ये आपको जानना बहुत जरूरी है तो इस समय कौन है उत्तर आप लोग comment box में दीजिए राजीव कुमार कौन है इस समय राजीव कुमार तो आपके भारत के वरतमान मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार जी है चलिए question number 3 पर आते हैं वरतमान समय में ल UPSC भारत के लोग सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन है या वरतमान में अध्यक्ष कौन है UPSC के तो आप लोग comment box में उतर दीजिए मैं आपको बताता हूँ और इसके नए अध्यक्ष या वरतमान अध्यक्ष है डाक्टर मनूज डाक्टर मनूज मनूज सोनी चली ध्यान दीजिए डाक्टर मनूज सोनी वरतमान समय में लोग सेवा आयोग के अध्यक्ष है और question number 4 पर आते हैं वरतमान में भारती cricket control board BCCI बहुत मज़िदार question है और ये सारी question exam में आते रहते हैं तो मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ कि वरतमान में कौन क्या है तो उसके सारी प्रस्ण के उत्तर यहाँ पर मैं आपको उपलब्द कराता रहूँगा तो आप लोग पताएए कमेंट बॉक्स में मैं हाँ पे उत्तर लिखता हूँ आपके की रोजर बिन्नी कौन है रोजर बिन्नी जी यहाँ पे आपके बिस इसी आई के अध्यक्ष है चलिए कोशन नमर 5 पर आते हैं कोशन नमर 5 पर वर्तमान में भारतिय वलंपिक संग आई ओ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है तो पहली महिला अध्यक्ष वर्तमान में आई ओ ए के कौन है उनका नाम क्या है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर दीजे मैं यहाँ पर उत्तर लिखता हूँ पीटी उसा पीटी उसा जो एक एथलिट भी है और यह आपके अध्यक्ष है वर्तमान में कौशन नंबर च्छा पर आते हैं भारत की पहली आदिवासी महिला रास्टपती कौन बनी हुई है तो इस समय आप सभी लोग को पता ही है कि आदिवासी महिला रास्टपती कौन है जिसका नाम आप लोगों को पता है और यह कौशन आया हुआ ह अभी जल्दी में बहुत सारे examS हुए है कुछ कारण से examS को cancel कर दिया गया है dear student मित्रो तो वह exam फिर से होंगे तो यह सारी तयारी अगर अपनी बनी रहेगी तो हम exam क्रेक करेंगे और वहतर तरीके से अच्छे नंबर से क्रेक करेंगे तो आदिवासी महिला रास्टपती क इसका नाम आप सभी लोग को पता है तो मैं यहां पर उत्तर लिख देता हूँ द्रोपदी मुर्मू मुर्मू जी आपके भारत की पहली आदिवासी महिलार राष्टपती हैं द्रोपदी मुर्मू जी कोशन नमर साथ में आते हैं वर्तमान में भारत के साली सीटर जनरल कौन हैं तो साली सीटर जनरल कानून जो होता है अपना कानून दूसरा कानून का में रूप से अधिक्ष समझे लिजिए कि ये आपके साली सीटर होते हैं वर्तमान में भारत के साली सीटर जनरल कौन हैं तो इनका नाम है तुशार महता ये आपके वर्तमान में भारत के सालिसीटर जनरल तुशार महता है वर्तमान में भारती रिजर्व बैंक RBI के नए डिप्टी गवर्नर के रूप में कौन नियुक्त है और ये बहुत जरूरी है जानना कि RBI के डिप्टी गवर्नर वर्तमान समय में किसको नियुक्त किया गया है या कौन नियुक्त है तो आप लोग उत्तर बताईएगा मैं यहाँ पे आपको उत्तर देता हूँ कि कौन है तो उनका नाम है dear student मित्रो उनका नाम है स्वामी स्वामी नाथ नाथन श्वामी नाथन जान की रमन यह आपके RBI के वर्तमान समय के डिप्टी गवर्नर है स्वामी नाथन जान की रमन question number 9 पर आते हैं dear student पहला question हो गया दूसरा हो गया तीसरा हो गया चौता हो गया पाचवा हो गया छटवा हो गया साथवा हो गया आठवा हो गया अभी हम कौन से नंबर पर आ गया question number 9 पर तो वर्तमान में ससत सीमा भल SSV की नई महानिदेशक कौन है तो SSV जो आपको सुरक्षा प्रदान कराते हैं जो आपने भारत देश को एकदम मजबूत बनाने में दिनो राट हमारी नौजवान लगे रहते हैं तो उनके नए या व प्यारे मित्रों रस्मी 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 सुकला रस्मी सुकला रस्मी सुकला रस्मी सुकला SSV की नई महानिदेशक है चलिए question number 10 पर आते हैं वर्तमान में हाकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है तो हाकी आप सभी लोग को पता है कि हमारे भारत का कौन सा खेल है तो राश्टि हम लोग हाकी हमारी भारत देश का है तो हम लोग जानते हैं कि वर्तमान में हाकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है तो हाकी इंडिया के अध्यक्ष इस समय वर्तमान समय में दिलीप दिलीप टिकी दिलीप तिर्की जी है इसमें हाकी इंडिया के अध्यक्ष question number 11 पर आते हैं वर्तमान में परमाण उर्जा आयोग AEC के अध्यक्ष कौन है तो वर्तमान में परमाण उर्जा आयोग AEC के अध्यक्ष कौन है तो इनका नाम है मित्रो अजीत अजीत कुमार महंती तो question number 11 आपका हो गया question number 12 पर आते हैं हम लोग वर्तमान में 22 में बिधी आयोग के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में 22 में बिधी आयोग के अध्यक्ष कौन है इसमें तो उनका नाम त्यारे मित्रो क्या है आप लोग comment box में बताईएगा और मैं आपको यहाँ पर उत्तर देता हूँ न्याय मुर्ती न्याय मुर्ती रितुराज रितुराज अवस्थी तो डियर स्टुडेंट प्यारे मित्रो वर्तमान में 22 में बिधी आयोग के अध्यक्ष न्याय मुर्ती रितुराज अवस्थी जी है question number 13 पर आते हैं वर्तमान में भारती वायू सेना के उप्रमुख कौन है तो question number 13 देखिए प्यारे बच्चों मित्रो ये सारे के सारे questions जो मैं आपको करवा रहा हूँ ये सभी के सभी questions एक्जाम में आते रहते हैं और आप इसको बहतर तरीके से तयार करिएगा और मस्ती के साथ पढ़िएगा और enjoy के साथ पढ़िएगा जितना हो सके उतना पढ़िए तभी तो आगे बढ़ेंगे जब पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा ने इंडिया जब पढ़ेंगे नहीं लोग तो कहां से बढ़ेंगे जानकार होना और सबसे important कि सिक्षित होना बहुत ज़रूरी है तो प्यारे मित्रों बहुत सारे ऐसे questions एक्जाम में आते हैं और मैं आपको बहुत सारे ऐसे questions के answer daily daily कराता रहूंगा आप लोग वीडियो पे बने रहेगा वीडियो को like करिएगा, subscribe करिएगा चैनल को bell icon को जरूर दबाईएगा ताकि नए नए अपडेट आप तक पहुंशते रहे तो question number 13 पर हम लोग आते है वर्तमान में भारती है वायू सेना के उप्रमुख कौन है तो भारती वायू सेना जो अपना है उसके वर्तमान में उप्रमुख कौन है इस बात को आप लोग को जानना बहुत जरूरी है तो यह आपके है comment box में आप लोग बताईए मैं उत्तर यहाँ पर लिखता हूं यह है आसुतोस कौन है आसुतोस दिक्षित आसुतोस दिक्षित है दिक्षित आसुतोस दिक्षित है और कोशन नमर 14 पर आते हैं मित्रों, कोशन नमर 14 पर आते हैं, वर्तमान में राज सभा के सभापती कौन है, तो उत्तर है आप लोगों के लिए जगदीप, जगदीप, कौन है मित्रों, धन, धन खड़, ठीक है? यह आपके वर्तमान के सभापती हैं, तो एक बार मैं कोशन को और आंसर को फिर से रिपीट कर देता हूँ, फिर इसके बाद इसको आप लोग इसकी इंसाट कर लीजिएगा, फिर हम लोग नेक्स कोशन पर चलेंगे, तो कोशन नमर एक था, वर्तमान में भारत के पचासमे कोशन नमर दो था, भारत के वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, उनका नम है राजियु कुमार, कोशन नमर तीन, वर्तमान समय में लोग सेवा आयोग, UPSC के नए अधेक्ष कौन है, डाक्टर मनोस सोनी, कोशन नमर चार, वर्तमान में भारती क्रिकेट कंट्रोल बोट BCCI के नए अधेक्ष कौन है, उनका नम है रोजर विन्नी, और कोशन नमर पांच पर आते हैं हम लोग, वर्तमान में भारती ओलम्पिक संग I.O.A की पहली महिला अधेक्ष कौन बनी हुई है, तो P.T. उसा जो एक एथलिट है, हमने बताया था आपको, कोशन नमर च पर आते हैं, कोशन नमर 6, भारत की पहली आधिवासी महिला राश्पती कौन है, वर्तमान समय में, द्रोपती मुर्मोजी आपके और हमारे राश्पती है, और कोशन नमर 7, वर्तमान में भारत की, भारत के सालिसीटर जनरल कौन है, तुशार महता है, कोशन नमर 8, वर्तमा में ससस्त सीमाबल SSB की नई महानिदेशक कौन है रस्मी सुखला और कोशन नमबर 10 वरतमान में हाकी इंडिया के अधेक्ष कौन है दिलिप्तिकी और कोशन नमबर 11 वरतमान में परमाण उर्जा आयोग AEC के अधेक्ष कौन है अजीत कुमान महुंती और कोशन नमबर 12 वरतमा में 22 विधी आयोग के अध्यक्ष कॉन है न्याय मूर्तिरी नुर्ट राज अवस्ठी जी इसवें 22 विधी के आयोग के अध्यक्ष है कोशन नमर तेरा वरतमान में भारतिवाई सेना के उप्रमुख कौन है आसुतोस दिक्षित और कोशन पर 14 वर्तमान में राजसभा के सभापती कौन है उनका नाम है जगदीप धरखड तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखे इसका स्क्रीन साट ले लिजिए और इसके बाद हम लोग चलेंगे next question पर बात करेंगे भी बहुत सारे ऐसे questions है जो मैं आप लोग को उपलब्द करा होंगे तो यह आप लोगों के लिए नए questions है हम लोग चलते हैं हम नए questions पर question number 14 तक हमने आपको solve करवा दिया था अब question number 15 पर हम लोग आते हैं तो question number 15 है वर्तमान में थल से ना प्रमुख कौन है तो वर्तमान में थल से ना प्रमुख कौन है इसका उत्तर आप लोग comment box में दीजिए मैं यहाँ पर आपके लिख देता हूँ lieutenant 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 dear students lieutenant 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 general general manuj जनरल मनुज लेटिनेट जनरल मनुज पांडे ये आपके थल सेना प्रमुख है वर्तमान में कोशन नमबर 16 पर आते हैं डेर स्टुडेंट प्यारे मित्रों कोशन नमबर 16 पर आते हैं और सारे कोशन्स आप लोग नोट करिएगा और आगे बहुत सारे ऐसे कोशन्स हैं जो मैं आपको बताता रहूँगा समय समय पर आपको अपडेट देता रहूँगा तो कोशन नमबर 16 पर हम लोग आते हैं वर्तमान में 15 में बित आयोग अधेक्ष कौन है तो उत्तर आप लोग दीजेगा मैं उत्तर यहाँ पर लिख रहा हूँ नंद किशोर नंद किशोर नंद किशोर सिंग नंद किशोर सिंग तो कोशन नमबर 17 पर हम लोग आते हैं वर्तमान में रेलवे बोर्ड के अधेक्ष कौन है वर्तमान में रेलवे बोर्ड के अधेक्ष कौन है प्यारे मित्रों आप लोग उत्तर कमेंट में दीजिए ज़रूर दीजिए और मैं आपको यहाँ पर उत्तर उपलब्द करवा देता हूँ जया वर्मा सिन्हा ये आपके वर्तमान में रेलबे बोर्ड के अधिक्ष है वर्तमान में NCRT के निदेशक कौन है तो NCRT जो हम लोग पढ़ते हैं जिससे बहुत समय से अच्छे-च्छे कोशन्स बनना स्टार्ट हुआ बेसी अब वही हो गया NCRT तो हम लोग उसके निदेशक कौन है उसकी जानकारी लेते है डाक्टर दिनेश प्रशाद शकलानी ये आपके NCRT के निदेशक है वर्तमान में कोशन नमर 19 पर आते हैं वर्तमान में CBSC के चेर्मेन कौन है कोशन नमर 19 पर आते हैं तो बिनीत जोसी बिनीत जोसी CBSC के नए चेर्मेन है कोशन नमर 20 पर आते हैं वर्तमान में CBI के महानिदेशक कौन है CBI तो आप लोग जानते हैं यह होंगे CBI किसे कहते हैं बड़ा मज़ा आता है CBI जहां पहुँच गई नहीं मामला गंबीर रहता है तो यहांपे महानिदेशक कौन है CBI के तो बरतमान में CBI के महानिदेशक कौन है कोशन नमर 20 पर आते हैं तो प्रभीड सूद जी इस समय CBI के महानिदेशक है कुशन नमर 21 पर आते हैं वर्तमान में राज्यसभा के उप्सभापती कौन है तो उप्सभापती इस समय राज्यसभा के कौन है वर्तमान में उनका नाम है प्यारे मित्रों हरिवन्स नरायड हरिवन्स नरायण कोशन नमबर 22 पर आते हैं वर्तमान में राज सभा के महा सची कौन है? तो वर्तमान में राज सभा के महा सची कौन है? इसका उत्तर मैं आप लोग को अपलब्द कराता हूँ आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएगा प्रमोद चंद्रमोदी इस समय प्रमोद चंद्रमोदी प्रमोद चंद्रमोदी वर्तमान में राज सभा के महा सची हूँ है कोशन नमबर 23 पर आते हैं वर्तमान में लोग सभा के अध्यक्ष या सपीकर कौन है? लोग सभा के अध्यक्ष या सपीकर कौन है? अंसर है ओम बिर्ला ओम बिर्ला इस समय वर्तमान में लोग सभा के अध्यक्ष या स्पीकर हैं कोशन नमबर 24 पर आते हैं वर्तमान में राष्टी सुरच्छा सलाकार कौन है तो कोशन नमबर 24 का उत्तर मैं आप लोग को उबलाब्द कराता हूँ अजीत अजीत डुभाल इस समय वर्तमान में राष्टी सुरच्छा सलाकार है ठीक है और कोशन नमबर 25 पर हम लोग आते हैं वर्तमान में OBC आयोग के अध्यक्ष कौन है तो उनका नाम है हंसराज अहीर इस समय OBC के OBC आयोग के अध्यक्ष वर्तमान में बने हुए है तो प्यारे मित्रों इसका भी आप लोग इसकीन साट कर ले लिजे और हम लोग नए नए कोशन मैं आप लोगों के लिए लेके आता रहूंगा आज आपको हमने 25 कोशन के आंसर उपलब्द कराए हैं वर्तमान में कौन क्या है तो हम लोग नए टॉपिक नए वीडियो के साथ नए क्लास के साथ आपसे मिलेंगे तब तक के लिए थाइंक्यू जैहिंद